राट और समाज के सभी शाखाओं को एक कर समाज को राश्च्री स्तर पर एक करने के लिए राट और समाज के समाज सेवियों ने एक बड़ी पहल की है जिसके तहट विगर दिवस सभी शाखाओं के पदाधिकारियों की एक महा बैठक संपन न हुई स्थानी उशा नगर सित परिसर भवन में अवजित इस बैठक में मधिप्रदेश के अलावा आसपास के अन्य राज्यों के पदाधिकारिगंड शामिल हुए थे कारिक्रम में बड़ी संख्या में महिलाओं ने भी भाग लिया राठोर समाज की इस महा बैठक में इस बात पर विशेश जोर दिया गया कि सब ही शाखाओं को एक जुठो कर एक महा संसा का गठन करना चाहिए ताकि समाज की ताकत दिखाई दे साथी आगामी चुनाव जो की दिसंबर में होने जा रहे हैं उस मामले में भी विचार विमर्ष किया गया गारतलभे की एकी करन का प्रयास पिछले लंबे समय से चल रहा है कारगरम में पूर्व प्रांती अध्यक्ष राजकुमार राठोर सहीत अन्य पताधिकारियों ने समाज के एकी करन पर अपने सार्ग गर्भित उद्भोदन दिये राठोर चिती समाज विकास सभा का संभिलन आज दिनांग 8 जुलाई 2018 को इंदोर उसार राजय परिशन में राष्टी कारेकल साला का आज़न किया गया इस आयजन में राठोर समाज के विबनेश शाखाओ के पराधिकारियों का भी पुष्प माला पहना कर स्वागत किया गया हमारे राठोर समाज का यहाँ पर प्रांती राठोर सभा और राष्टी सभा इन दोनों की एक संयुक बेटे का यहां पर आयज जूत की गई है जिसमें की आगामी दिसंबर में जो प्रांती सभा के चुनाओने वाले हैं वो समाज में दो गुटों में बटे थे उन गुटों को एक करके और एक चुनाओ पर आज इस पर पर चर्चा होगी राष्टी सभा ने भी अपने आपको सब्दूर से जितने भी देश की जितने भी गुटे हैं सबको मिला करके एक सभा करने का निड़न लिया है और उसी तारितम में हमारे जो गोविंजी राठोर, राष्टी अध्यक्ष और शम्भू दियाल जी उन समने सबको बुला करके और एक ही सभा में एक ही चुनाओ करने का आपके डिड़न लिया है इस आयचन में राष्ट्र अध्यक्ष गोविंद राठोर, प्रांतिय अध्यक्ष शम्भू राठोर, पुर्वप्रांतिय अध्यक्ष राजकुमार राठोर, राष्ट्री संरक्ष पूरन मामा, जगदीश राठोर, जी एस राठोर के अलावा राम किशन राठोर सहीत कई वरिष्टपदाधिकारी मौजुद थे